नमस्कार दोस्तों, ये कहानी jyoti maurya और alok maurya की है। ये कहानी उस शख्स की है जो कचरा साफ करता था, रास्तों पर का कचरा साफ करता था, जो एक सफाई कर्मचारी है। वो अपने बीवी को पढ़ाने का सपना देखता है और उसकी बीवी भी पढ़ना चाहती है। तो वो सपना देखता है अपनी बीवी को पढ़ाने का, वो अपनी बीवी को sdm बनाने का सपना देखता है। वो एक एक पाई जमा कर कर के अपनी बीवी का फीस भरता है, अपने परिवार को चलाता है और उसके दो बच्चे भी हैं, शादी के बारह साल हो चुके हैं। उसकी बीवी एक अच्छे पद पर पहुंच जाती है, sdm बन जाती है। उसके बाद उसकी बीवी को उसके हस्बैंड अच्छे नहीं लगने लगते, क्योंकि उसके हस्बैंड एक सफाई कर्मचारी हैं, इसलिए जब वो sdm बन जाती है तब उसको उसके हस्बैंड अच्छे नहीं लगने लगते। मतलब बारह साल से उसके हस्बैंड उसको अच्छे लग रहे थे, लेकिन जब वो sdm बन जाती है तो उसके हस्बैंड उसको अच्छे नहीं लगने लगते। आप सोच सकते हैं दोस्तों, जब उसके पढ़ाई के लिए फीस जमा किया जा रहा था, उसके पढ़ाई के लिए फीस जमा किया जा रहा था, घर परिवार में जब उसी कचरे के पैसे से भोजन और जीवन यापन चल रहा था, तब तक वो alok maurya उन्हें बहुत अच्छे लग रहे थे। तब उन्हें कचरे की कमाई बहुत अच्छी लग रही थी। लेकिन जब वो sdm बन जाती है तो alok maurya को बहुत ही भद्दे नज़र से देखने लगती है। और यही नहीं, क्योंकि भद्दे नज़र से देखने का कारण भी यही था कि जब वो sdm बनती है तो किसी ऊंचे ओहदे के पद पर एक ऑफिसर से उनका अफेयर चलने लगता है। तो हाँ भाई, जब आपके किसी ओहदे, बड़े ओहदे के ऑफिसर से अफेयर चलेगा तो आपको सफाई कर्मचारी तो खराब लगेगा ही। सिंपल लॉजिकल बात है, खराब तो लगेगा ही। सिंपल यही हुआ। मतलब आपको आपके पति का परिश्रम नहीं दिखा कि आपके पति ने आ, कितना कचरा साफ किया है आपको पढ़ाने के लिए, आपके लिए उन्होंने क्या कष्ट उठाया है आपको नहीं दिखा। आप एक ओहदे पर पहुंच गए और अच्छे ओहदे के ऑफिसर से अपना अफेयर चलाने लगे और उसके बाद आपके पति भाड़ में जाए, आपको कोई मतलब नहीं। आपके इतने नीच हरकत से पता है पूरे भारत पर क्या असर पड़ा है। मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, मैं ऐसा मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि सारी लड़कियां ऐसी होती है, क्योंकि ऐसी भी बहुत सारे उदाहरण हैं जिसमें कि लड़कियों ने अपने पतियों के लिए बहुत सारे सेक्रीफाइस किया है। लेकिन ये लड़की जो इस तरह से, मतलब इसका देखिए यहाँ पर थोड़ा लॉजिक बात ये भी है कि लड़की, यहाँ पर लॉजिकल बात ये भी है कि लड़का सफाई कर्मचारी था, इतने छोटे स्तर का जॉब कर रहा था। उसके बाद उस लड़की को पढ़ाने का सपना देखता है, उस लड़की से उम्मीद लगाता है कि वो लड़की sdm बन जाएगी तो हमारे घर की फाइनेंशियल स्थिति जो है बहुत अच्छी हो जाएगी। सही बात है, कोई भी हस्बैंड अगर अपनी पत्नी को पढ़ाएगा तो यही सोचेगा उसकी पत्नी पढ़ी लिखी है तो हमारे घर की जो फाइनेंशियल स्थिति है वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी, कभी भी किसी चीज़ को खरीदने के लिए या फिर फ्यूचर के लिए हमें पैसा के बारे में सोचना नहीं पड़ेगा।
यही सपना था alok maurya का और यही सपना था jyoti maurya का, जब वो साथ में इस सपने की शुरुआत करते हैं। लेकिन जब सपना सच होता है तो वो सपना कहीं और देखने लगती है, किसी और के साथ देखने लगती है। उस बेचारे alok maurya सफाई कर्मचारी पे अभी क्या बीत रहा होगा, इसका अंदाज़ा आप और हम नहीं लगा सकते, क्योंकि इस चीज़ की शुरुआत alok maurya और उसकी बीवी ने की थी, लेकिन अंत बहुत ख़राब रहा, बहुत ख़राब रहा। शादी के तेरह साल हो चुके हैं, alok maurya के दो बच्चे हैं। alok maurya को उनके दोनों बच्चे से भी नहीं मिलने दिया जा रहा है jyoti maurya के द्वारा। और इस मामले से पूरे यूपी बिहार और भारत पर क्या असर पड़ा? यूपी बिहार में एक सौ पैंतीस पतियों ने अपने पत्नियों को घर बुला लिया, बोला कि हमको ना इस, हमको कोई भी नौकरी नहीं चाहिए, घर में रहो, जो हम कमाते हैं उसी में तुम भी खाओ, हमारा बच्चा भी खाएगा और हम भी खाएंगे, खुश रहेंगे। सिंपल बात है। अगर इस तरह का अगर कहीं कुछ होता है तो अब, अब पत्नी अगर बाहर रह करके पढ़ाई कर रही है तो डर लगता है इंसान को कि कहीं मेरे साथ ऐसा ना हो जाए। अगर कोई भी अपने पत्नी को पढ़ाने की सोचता है ना, तो ज़्यादातर लड़-, ज़्यादातर परिवार देखिएगा वो मिडिल क्लास परिवार ही रहता है। वो अपने आर्थिक स्थिति को ठीक करने के लिए ऐसा कदम उठाता है, लेकिन उसके बाद अगर इस कदम का अगर उसको ये सिला मिले तो कौन पढ़ाना चाहेगा। इस घटना से पूरे लड़की समाज पर यह असर पड़ सकता है कि पति अपने पत्नियों को जो पढ़ना चाहती है उनको पढ़ाने के लिए दो तीन बार ज़रूर सोचेगा, क्योंकि इस तरह की से जब हो जाता है तो बुरा लगता है और लड़कियों को भी बुरा लग रहा है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ लड़कों को बुरा लग रहा है, लड़कियों को भी बुरा लग रहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, और सच में ऐसा नहीं होना चाहिए, ना लड़कों के द्वारा होना चाहिए ना लड़कियों के द्वारा होना चाहिए। फिलहाल अभी जो है jyoti maurya और alok maurya का केस कोर्ट में चल रहा है, देखिए आगे आके क्या नतीजा निकलता है। लेकिन ये जो हुआ है ना बहुत ही गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए। और आप लोग प्लीज़ इस घटना से अपनी पत्नियों को रिले-, रिलेट नहीं कीजिएगा, जो पढ़ना चाहती है उसको पढ़ाइए। उस-, तो प्लीज़ जो लड़कियां बाहर रह करके पढ़ाई कर रही है वो अपने पति को इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर एक बार कॉल करके बोलिएगा, सुनिए ना जी, हम अच्छे हैं, हम ऐसा कभी नहीं करेंगे, आपके किए गए सेक्रीफाइसों को देख रहे हैं जो आप मेरे लिए कर रहे हैं, उसको एक बार प्यार से एक बार कॉल करके जरूर बोल दीजिएगा, आपके पति खुश हो जाएंगे और फिर आपको पढ़ने के लिए अनुमति भी दे देंगे। दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए, jyoti maurya alok maurya की कहानी लोगों तक पहुंचाइए। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।